नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। अभी मैंने एक ऑडियो सुना जो कि बहुत ही तेजी से सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, जिसमें santosh renu yadav मां सीता को गाली दे रहे हैं, ऐसे शब्दों से उन्हें संबोधित कर रहे हैं, ऐसी चीज उनके बारे में बोल रहे हैं जो शायद कोई भी किसी भी संप्रदाय का, किसी भी धर्म का, किसी भी जात का, किसी भी कास्ट का आदमी होगा, अगर वह सुनेगा तो उसे गुस्सा अवश्य आएगा और मन करेगा कि santosh renu yadav को एक आध थप्पड़ मार ही दे कम से कम। बहुत लोग तो बहुत कुछ करने की सोचेंगे, लेकिन गुस्सा जरूर आएगा और वो ऑडियो सुन के गुस्सा मुझे भी आया। बहुत ही आपत्तिजनक टिप्पणी की है santosh renu ने मां सीता के बारे में। उन्होंने ऐसा वर्ड, ऐसा शब्द यूज किया है जो शब्द उन्हें यूज नहीं करना चाहिए था। मैं बहुत ही अच्छी तरीके से santosh renu yadav को जानता हूं, उनसे मिल चुका हूं, उनसे परिचित हूं। मुझे उनसे कभी उम्मीद नहीं थी कि वो ऐसा शब्द यूज करेंगे। वजह चाहे जो भी हो, कारण चाहे जो भी हो, लेकिन इंसानों की लड़ाई में मां सीता को आना उचित नहीं था, मां सीता को लाना उचित नहीं था। आप लोग आपस में लड़िए, आप लोग चाहे जातवार करिए, आप लोग चाहे कोई भी वार करिए, लेकिन इसमें मां सीता की गलती नहीं थी। जिन शब्दों से santosh renu yadav ने मां सीता को संबोधित किया है वो बर्दाश्त नहीं है। ऐसी गलती इंसान तो छोड़िए, भगवान भी माफ नहीं करेगा। और यह ऑडियो अब बहुत ही तेजी से वायरल हो रहा है। और मैं आपको बता दूं, चाहे वो यादव समाज हो, चाहे वो ब्राह्मण समाज हो, चाहे वो राजपूत समाज हो, कोई भी समाज के लोग हों, किसी भी धर्म, किसी भी कास्ट समुदाय के हों, santosh renu yadav के खिलाफ ही बोलेंगे, क्योंकि santosh renu yadav ने पाप नहीं बल्कि जघन्य पाप किया है। स्वयं अगर मां सीता से भी माफी मांगेंगे तो उन्हें माफी शायद नहीं मिलेगी। इतना गंदा शब्द, इतना गंदा वर्ड मैं सुनाना नहीं चाहता उन्होंने क्या बोला है, लेकिन जब तक सुनोगे नहीं आप लोग, आप लोगों को भी पता नहीं चलेगा कि आखिर मैं उनके बारे में ऐसा क्यों बोल रहा हूं। सुनिए आप जरा santosh renu yadav बोल क्या रहे हैं।
ताहर सीता जी के रावण कितना प्लान पेलस ले जाके, ताहर सीता जी के रावण कितना प्लान पेलस ले जाके।
तो देखा दोस्तों आपने santosh renu yadav किस तरीके से उदाहरण दे रहे हैं sita maa के नाम पे। क्या यह शोभनीय है? क्या यह santosh renu yadav जी को करना चाहिए? क्या santosh renu जी ने यह उदाहरण देके उचित किया है? आप ही जनता जनार्दन हैं, आप ही किसी को आसमान में भी चढ़ाते हैं, आप गिराते भी हैं। आप देख रहे हैं कि डेली लाइव आके कोई ना कोई विवाद santosh renu yadav के माध्यम से हो रहा है। इंडस्ट्री में कुछ भी होता है, किसी का भी मैटर होता है, santosh renu yadav आके बोलते हैं और विवाद बढ़ता है। चलिए ठीक है, इंसानों का विवाद है, santosh renu yadav बोलते हैं वो ठीक है, लेकिन इंसानों की लड़ाई में, विवाद में मां सीता कहां से आ गई? ये जघन्य अपराध है और मैं निवेदन करूंगा बिहार सरकार से कि इसमें हस्तक्षेप करे, क्योंकि अब यह विवाद बहुत आगे तक जाएगा, ये बहुत आगे जाएगा, ये रुकने वाला नहीं है, क्योंकि बहुत सारे संगठन हैं, बहुत सारे संगठन हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनके पास यह ऑडियो पहुंच गया है और निश्चित रूप में इसमें कोई ना कोई कार्रवाई जरूर होगी। आप क्या कहते हैं इसके बारे में, प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। और मैं निवेदन करूंगा santosh renu yadav जी से, प्लीज हाथ जोड़ के आपसे निवेदन है, आप जो मर्जी वो करिए, जिस मर्जी को गाली दीजिए, जिस मर्जी से लड़ाई कीजिए, आप यादव ठाकुर यादव ब्राह्मण करिए, आप जात के नाम पे चाहे लड़िए चाहे किसी से लड़ाइए, जो मर्जी वो करिए, ना मैं आपको सही बोलूंगा ना गलत बोलूंगा, लेकिन आप अगर मां सीता या हमारे पैगंबर, हमारे भगवान, हमारे गॉड को आप लाएंगे और उनके लिए अनुचित शब्द यूज करेंगे तो प्लीज यह बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मैंने सब छोड़ दिया है, अब किसी के मामले में नहीं बोलता, चुपचाप आके बस न्यूज़ देने का काम करता हूं, बट मुझे जगाने का काम मत करिए। आपसे निवेदन करता हूं संतोष जी, मैं आपको अच्छी तरीके जानता हूं, फेस टू फेस मिले हैं, आपका इंटरव्यू भी किया है, पता नहीं आपकी मानसिकता कैसी हो गई है, आपके सर में क्या सवार हो गया है, ग्लैमर की दुनिया आपको लगता है चकाचौंध कर चुकी है। प्लीज आपसे फिर से मैं हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं, कंट्रोवर्सी मत करिए और माफी मांग लीजिए। हालांकि आपको sita maa कभी माफ नहीं करेंगी, शायद ये इंसान का चोला आपको माफ कर दे। माफी लाइव में आके मांग ली-, मांग लीजिए और प्लीज ऐसा बयान मत दीजिए किसी भी देवी देवता, चाहे अल्लाह पीर पैगंबर, चाहे वाहे गुरु, किसी के बारे में, जिसकी वजह से आपको अपमानित होना पड़े और आपके अपने लोग ही आपके खिलाफ हो जाएं। प्लीज आपसे निवेदन है, हाथ जोड़ के निवेदन है, ऐसे शब्द ना यूज करें, प्लीज ऐसे शब्द ना यूज करें।